नमस्कार, मैं हूं अवंतिका यादव और आप देख रहे हैं बेटियों पर आधारित हमारे ये खास कार्यक्रम मैं बेटी हूं। कहते हैं कि अगर आपके संघर्षों के बावजूद आप हौसलों की उड़ान भरने का मादा रखते हैं तो हिम्मत आपके इन हौसलों की उड़ान में पंख लगाने का काम करती है। और ऐसे ही कुछ हिम्मत के साथ पंख लगाकर हौसलों की उड़ान भरी है हमारी आज की बेटी ने। इस बेटी से आपको मिलवाएंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट आप देखिए। पेसापालो खेल में दुनिया भर में himachal प्रदेश के साथ देश का नाम रोशन करने वाली हमारी आज की ये बेटी है शालू शर्मा। शालू मौजूदा पेसापालो टीम की कप्तान हैं और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई मेडल जीतकर अपनी काबिलियत का लोहा भी मनवा चुकी हैं। शालू की कप्तानी में भारतीय पेसापालो टीम ने साल 2017 में वर्ल्ड कप में ब्रॉन्ज मेडल जीता, तो वहीं जनवरी 2018 में एशिया कप में स्वर्ण पदक जीता है। हालांकि इतनी उपलब्धियां हासिल करने के बाद भी इस बेटी को लगातार उपेक्षाओं का सामना करना पड़ रहा है। इस बेटी ने घर में आर्थिक तंगी होने के बावजूद अपने खेल के जुनून को जीवित रखा, लेकिन इस सब के बावजूद दिल में एक मलाल रहा कि जब ये बेटी संघर्षों के दौर से गुजर रही थी तब ना तो सरकार की कोई मदद इस बेटी को मिली और ना ही अब सरकार का ध्यान पेसापालो खेल की इस बेटी की तरफ गया है। हालांकि अब ख़बरें अभी तक की ओर से इस मुद्दे को उठाए जाने के बाद सरकार की तरफ से बेटी को सम्मानित करने की बात जरूर कही जा रही है। तो चलिए मिलवाते हैं आपको हमारी आज की इस बेटी से। तो हमारे साथ आज मैं बेटी हूं में मौजूद है पेसापालो खेल की खिलाड़ी शालू शर्मा। बहुत स्वागत है आपका शालू ख़बरें अभी तक पर।
जी thank you ma'am.
शालू, कितने समय से आप पेसापालो खेल खेल रही हैं?
Pesäpallo खेल मैं लगभग तीन साल से खेल रही हूँ। जो हमने सबसे पहला जो मेरा ट्रायल कैंप हुआ था वो डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में हुआ था। वहीं से हमने ये जो पेसापालो गेम है उसकी शुरुआत की थी। तो हमारे जो कोच थे मिस्टर दीपचंद शर्मा, उन्होंने हमें वहाँ पे केरला में कैंप के लिए भेजा था। वहीं से हमने ये गेम शुरू की है।
जी, तो केरला में आपने इसकी ट्रेनिंग ली और आपको डिस्ट्रिक्ट में himachal में ही जो है इसका कैंप आपको मिला था।
जी।
लेकिन इसके बारे में आपको जानकारी कैसे मिली, आपका इंटरेस्ट कैसे बना इस खेल में?
इंटरेस्ट के लिए जो हमारे कोच साहब थे उन्होंने हमें केरला में इसके लिए भेज दिया था। तो वहाँ पे जब हमने देखा सभी स्टेट से टीम आई हुई थी, सभी लोग उसको खेल रहे थे। फिनलैंड की जो ये नेशनल गेम है वहाँ से भी जो कोचेज है वो आए थे, तो वो लोग वहाँ पे मैचेस करवा रहे थे। तो हमें लगा कि ये अच्छी गेम है, हमें ये गेम खेलनी चाहिए।
हम्म, लेकिन आपको जब पता चला कि डिस्ट्रिक्ट में अपने यहाँ पर बिलासपुर में जो है कैंप एक लगने वाला है पेसापालो खेल का, आपको उससे पहले जानकारी थी इस खेल के बारे में?
नहीं, उससे पहले हमें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। तो मैं जैसे मेरी बचपन से ही खेलों में बहुत रुचि रही है, तो उस समय जब हमने न्यूज़पेपर में उसको देखा कि यहाँ पे एक ट्रायल कैंप हो रहा है, तो हमने जाने के लिए अपने पेरेंट्स को कहा कि हमें वहाँ पे जाना है। तो पेरेंट्स को थोड़ी सी चिंता हो गई थी कि हमारी बेटी अकेले कैसे जाएगी। तो मैंने उनसे कहा कि नहीं, मुझे जाना है। तो इसीलिए उन्होंने भी मुझे ऐसा ज़्यादा रोकने की कोशिश नहीं की और आगे भेजा।
पेरेंट्स का आपको सपोर्ट मिला, लेकिन अभी पेरेंट्स का सपोर्ट बराबर आपको मिल रहा है?
हाँ, पेरेंट्स का बहुत ही सपोर्ट मिल रहा है मुझे।
जी शालू, लेकिन अपने देश के अंदर अगर हम भारत की बात करें, बहुत ज़्यादा इस खेल के बारे में लोगों को जानकारी नहीं है, लेकिन आप चाहेंगे हम कि एक बार दर्शकों को बताएं क्या ये खेल है और कैसे इसको खेला जाता है?
जी, जो ये पेसापोलो खेल है यह बिल, बिल्कुल बेसबॉल की तरह खेलने जाने वाली गेम है। जो इसमें रूल्स है वह अलग है, बेसबॉल के जो रूल है वो अलग है और जो पेसापोलो गेम के रूल है वो अलग है।
हम्म, बेसबॉल जैसा ही है ये, फिनलैंड का नेशनल गेम है पेसापालो।
जी, बेसबॉल के फिनलैंड का।
जी, लेकिन शालू, अब क्योंकि आप तीन साल हो गए हैं आपको इस खेल को खेलते हुए और आपने ट्वेल्थ I think complete की थी, उसके बाद आपने इस खेल की शुरुआत की।
यस।
अब तक का ये सफ़र, इन तीन सालों का सफ़र कितना चुनौतीपूर्ण रहा है?
चुनौती बोले तो इसमें हमने काफ़ी हार्ड वर्क भी किया और जैसे हमें प्रॉब्लम्स होती थी, ज़्यादातर फाइनेंशियली प्रॉब्लम होती थी, तो जिसमें हमारे पेरेंट्स भी हमें सपोर्ट नहीं कर सकते थे। हमारी फैमिली इतनी वो नहीं है कि वो हमें सपोर्ट कर सके। तो जैसे कैसे भी वो किसी से उधार लेके या फिर किसी के आगे स्पॉन्सर मांगने के लिए जाते थे, तो हमारे पेरेंट्स ने भी हमारे लिए बहुत वो किया है कि हमें अपने बच्चों को आगे भेजना है। तो उन्होंने लोगों के पास जाके उनसे स्पॉन्सर मांगा और जो मेरे सपोर्टर है उन्होंने भी मुझे स्पॉन्सर किया, उन्होंने मना नहीं किया।
फाइनेंशियली आपको काफ़ी दिक्कतें हैं।
फाइनेंशियली।
आपके फादर क्या करते हैं?
मेरे फादर एक चाय की दुकान दुकान पे काम करते हैं।
क्या काम करते हैं?
वहाँ पे चाय वगैरह ही बनाते हैं।
चाय बनाते हैं। लेकिन एक चाय बनाते हैं आपके फादर, क्योंकि आर्थिक तंगी थी, लेकिन इसके बावजूद आपके परिवार ने आपके लिए जो है एक सपोर्ट जो है वो परिवार मिला। तो ऐसे में क्योंकि आपके कैंप्स होते थे, क्या खर्चा आपको खुद देना पड़ता था या कहीं से सपोर्ट मिलता था आर्थिक तौर पर आपको?
नहीं, जो हमारे कैंप होते थे उसमें हमें खुद ही सारा वो करना पड़ता था।
खुद ही आपको पैसे जो है वो देने पड़ते थे।
जी। जी।
और कितनी फीस होती थी इसकी?
उसमें लगभग जैसे हमें आना जाना हमारा एक कैंप का खर्चा आता था पाँच या छः से हज़ार, इतना हमारा एक कैंप का आता था।
हम्म,
तो इसमें हमारे काफ़ी कैंप लगे थे, उसमें भी हमने पार्टिसिपेट किया, हर कैंप हमने अटेंड किया।
तो आपको गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट मिलता है?
नहीं, गवर्नमेंट की तरफ से हमें कोई सपोर्ट नहीं मिला है।
यानी आपने जितने भी अभी तक कैंप जो है जिनमें भी आप गए, जितना भी पैसा इसमें आपको देना पड़ा, आपने सब अपनी जेब से दिया और आपके फादर ने आपको ये पैसा आपके लिए अरेंज करके दिया, चाहे कहीं से मांगना पड़ा हो या कैसे भी दिया हो।
जी। जी। जी।
लेकिन इतनी ज़्यादा क्योंकि दिक्कतें रही, आर्थिक तंगी आपके सामने थी, कभी एक बार लगा कि नहीं क्योंकि पापा परेशान हो रहे हैं और इत मेरे खेल की वजह से एक बार को खेल छोड़ ही देती हूँ?
नहीं, ऐसा तो नहीं, क्योंकि मुझे बचपन से ही बहुत रुचि है मेरी गेमों के प्रति, तो मैं उनसे कहती थी आप मेरी स्टडी मेरे से बेशक ना कराओ, लेकिन मुझे खेल के लिए कभी मत रोकना, क्योंकि मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ, अपने देश का नाम रोशन करना चाहती हूँ। तो आप मुझे प्लीज़ ऐसा मत करिए कि मुझे गेम को खेलने के लिए रोके या मना करे, मुझे आगे जाना है।
तो यही लगन थी शालू की कि मुझे आगे जाना है और इसी की बदौलत परिवार ने भी शालू का साथ दिया इस खेल को खेलने में।
जी।
लेकिन शालू, अभी तक तो आप जो है यहाँ पर अपने देश के अंदर खेल रही थी, ट्रेनिंग्स ले रही थी, ट्रेनिंग कैंप्स अटेंड कर रही थी, आप इंटरनेशनल लेवल पर भी जो है खेलना शुरू हो गई हैं। कितने समय पहले आप इंटरनेशनल खेल खेलने के लिए गई थी?
इंटरनेशनल 2017 में ही मैंने पहला इंटरनेशनल खेला था।
हम्म।
उसके बाद हमारा 18 में एशिया कप हुआ था, उसमें भी फिर मैंने पार्टिसिपेट किया था।
हम्म। हम्म। नहीं, 2017 में आपने पहली बार इंटरनेशनल खेल में गई और उसमें आपको जो है वहाँ से आपको इनाम भी मिला है, ब्रॉन्ज मेडल आपने, जी, तो पहली बार आप गई थी उस टीम के अंदर, लेकिन साथ ही ब्रॉन्ज मेडल जो है वर्ल्ड कप के अंदर जो है वो हमारे देश की टीम जो है लेकर आई।
ब्रॉन्ज मेडल, जी ब्रॉन्ज मेडल मिला। world कप हुआ था।
बहुत बड़ी गौरव की बात है कि एक खेल जिसके बारे में लोगों को बहुत ज़्यादा जानकारी भी नहीं है, किसी दूसरे खेल का देश का जो है नेशनल गेम है और उसमें भी हमारे देश की टीम जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जीत कर आई है। अभी हाल ही में 2018 में भी आपका एशिया कप हुआ है।
हाँ, 18 में एशिया कप हुआ था, उसमें हमारी टीम ने गोल्ड मेडल लिया है।
लेकिन चलो, अब जो इंटरनेशनल खेल आप खेलने जाती हैं इसमें तो सरकार की मदद आपको मिलती होगी?
नहीं, इसमें भी हमें सरकार की मदद नहीं मिलती है, बल्कि हमें एसोसिएशन की मदद मिलती है।
हम्म।
और फिर बाकी जैसे हमें कंपनियां स्पॉन्सर करती है तो कंपनियों के थ्रू या फिर एसोसिएशन के थ्रू ही हम जाते हैं, वही हमें स्पॉन्सर करती है।
यानी सरकार की कोई मदद अभी तक आपको नहीं मिली है।
नहीं।
आपने सरकार को अप्रोच किया इसको लेकर?
अप्रोच हमने किया था जब हमारा वर्ल्ड कप हुआ था, उस समय हमने himachal गवर्नमेंट से अप्रूव किया था कि हमें स्पॉन्सर कर दो, हमें बाहर खेलने जाना है, हमें अपने देश का नाम रोशन करना है। तो उस समय हमें कोई भी ऐसा वो नहीं मिला कि किसी ने हमें स्पॉन्सर किया सरकार की ओर से, किसी ने नहीं किया।
सरकार की तरफ से कोई आर्थिक मदद जो है वो अभी तक नहीं मिली है। हालांकि चाहे अंतर्राष्ट्रीय खेल खेलने क्यों नहीं जा रहे, इंटरनेशनल खेल खेलने के लिए क्यों नहीं जा रहे, लेकिन सरकार का जो साथ मिलना चाहिए खिलाड़ी को वो नहीं मिल पा रहा है पेसापालो का। हालांकि हाल ही में शालू ने फेसबुक पर भी इसको लेकर जो है आवाज उठाई थी। सोशल मीडिया के जरिए शालू ने इस खेल को लेकर कि किस तरह से जो है सरकार उनके खेल को भी सपोर्ट करे जैसे बाकी खिलाड़ियों को सपोर्ट करती है, बाकी खेलों को सपोर्ट करती है। सबसे पहले आप ये शालू का सोशल मीडिया पर viral हुआ ये वीडियो देखिए, उसके बाद में इसके बारे में हम बात करते हैं।
मेरा आप सभी को नमस्कार। सबसे पहले मैं आपको अपना परिचय देना चाहूँगी। मेरा नाम शालू शर्मा है, मैं शमा गांव की रहने वाली हूँ। जिस प्रकार से आप सभी को पता होगा कि हमारी सरकार खेलों के प्रति हमें काफ़ी प्रोत्साहन कर रही है, तो हम चाहते हैं कि हमारी गेम को भी इस प्रकार से ही बढ़ावा मिले, जिस प्रकार से हमारी सरकार बाकी सभी गेमों के खिलाड़ियों को मान सम्मान देती है, उस प्रकार से ही हमें भी मान सम्मान दिया जाए। मैं पेसापोलो इंडिया टीम की कैप्टन हूँ। जुलाई 2017 में हमारा जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें हमारी टीम ने कांस्य पदक लिया है और यह हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि हमने अपने प्रदेश और देश प्रदेश का नाम रोशन किया है। यही नहीं बल्कि जनवरी 2018 में हमारा एशिया कप हुआ था, उसमें हमारी टीम ने गोल्ड मेडल लिया है। उसमें हमारी टीम ने गोल्ड मेडल लिया है। तो यह मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि मुझे इंडिया टीम की कैप्टन बनाया गया या मुझे यह सौभाग्य प्राप्त हुआ है। सौभाग्य प्राप्त हुआ। यही नहीं बल्कि मुझे world की बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी मिला था। बेस्ट प्लेयर का अवार्ड भी मिला था। तो मैं चाहती हूँ कि या मेरा सरकार से यह आग्रह या विनती है कि वह खिलाड़ियों को एक नज़र से देखें, चाहे वो क्रिकेट के खिलाड़ी हो, चाहे वो कबड्डी के खिलाड़ी हो, चाहे वो पैसा पोलो के खिलाड़ी हो। तो मैं सरकार से यह विनती करना चाहती हूँ कि वह सभी खिलाड़ियों को एक नज़र से देखें। धन्यवाद।
तो शालू, ये जो आपका वीडियो है जो आपने सोशल मीडिया पर डाला, आखिर क्या आपको ऐसे इतने समय बाद में अब आपको लगा कि नहीं, सरकार की तरफ से आपको कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है, कहीं से कोई आर्थिक मदद नहीं मिल रही है, अब सोशल मीडिया का सहारा लेना पड़ेगा?
जी, हमें कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा था। बाकी जैसे खिलाड़ियों को मान सम्मान मिलता है, उन्हें एक पहचान मिलती है हमारे स्टेट में, तो उस प्रकार से हमने भी जैसे देश में अपना नाम बनाया है, तो हमें उस प्रकार से कोई देख ही नहीं रहा था कि ये खिलाड़ी है, इन्होंने भी हमारे देश के लिए नाम रोशन किया है, तो हमें उस प्रकार से कोई कर ही नहीं रहा था कुछ भी।
खेलों में भेदभाव किया जा रहा है सरकार की ओर से, ये आपने कहा कि जैसे बाकी खेलों के खिलाड़ियों को जो वहाँ पर उन्हें प्रोत्साहन मिलता है, जिस तरह से सरकार उनको बढ़ावा देती है, पेसापालो के खिलाड़ियों को वो नहीं मिलता है सम्मान।
जी।
तो क्या सम्मान आप चाहती हैं पेसापालो के खिलाड़ी होने के नाते?
हम यही चाहते हैं कि जिस प्रकार से बाकी खेलों के बच्चों को वो जाने के लिए भी स्पॉन्सर करती है और आने के बाद भी उन्हें मान सम्मान दिया जाता है, उन्हें जॉब दी जाती है, उसी प्रकार से भी पैसा पालो के जो खिलाड़ी है उनको भी उसी प्रकार से दिया जाए।
यानी आपके खेल को स्पॉन्सर करे या नौकरी जो बाकी खिलाड़ियों को जो है नौकरी का वादा जो है सरकार की ओर से किया जाता है, दी भी जाती है, तो वो पेसापालो के खिलाड़ियों को भी दी जाए, नौकरी की मांग भी आप करती हैं।
जी। जी।
हालांकि हाल ही में ख़बरें अभी तक ने भी आपके इस मुद्दे को काफ़ी जोर शोर से उठाया था, तो तब गोविंद सिंह ठाकुर जो कि खेल मंत्री हैं himachal प्रदेश के, उन्होंने वादा किया था कि हम जो है जो खिलाड़ी हैं पेसापालो की शालू शर्मा, हम उनको मदद करेंगे।
जी।
क्या आपने अभी तक अप्रोच किया?
नहीं, अभी तक जैसे विधानसभा चली हुई तो उसमें वो काफ़ी बिजी है, तो हम जाएंगे उनके पास जाएंगे, लेकिन उस समय जाएंगे जब विधानसभा ख़त्म हो जाएगी, ताकि उनसे मिलने का भी हमें टाइम मिले और उनसे बात भी हो।